नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं मंगल राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। 25 दिसंबर 2019 भूमिपुत्र अपनी वर्तमान tula राशि को छोड़कर स्वराशि, अपनी साधारण राशि vrisgchik rashi में प्रवेश करने जा रहे हैं। और जब भी कोई ग्रह खुद की राशि में गोचर करता है तो वो विशेष प्रभावी हो जाता है, चाहे वो उसकी साधारण राशि ही क्यों न हो। मंगल ऊर्जा है, मंगल तेज है, मंगल पराक्रम है और ये विश्व कर्म प्रधान है। फलस्वरूप पराक्रम के ये कारक मंगल हमारे ऊपर विशेष प्रभाव रखते हैं, क्योंकि ये ब्लड के कारक हैं मंगल। लड़ाई झगड़ा, वाद विवाद, इन सबों पर मंगल का ही प्रभाव है। मेष से लेकर के meen rashi पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए मंगल के इस गोचर का हम प्रभाव जानेंगे, क्योंकि मंगल क्या लाभ और क्या हानि लेकर के आ रहे हैं इस पर हमारी चर्चा होगी, इस पर हमारी बृहद चर्चा होगी। इस क्रम में आज हम जानेंगे मेष से लेकर कन्या राशि पर्यंत इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है। सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि mesh rashi. mesh rashi के जातकों के लिए यह गोचर देखा जाए तो आपकी राशि के स्वामी होकर मंगल राशि से अष्टम भाव में संचरण करेंगे। वैसे तो सामान्यतया अष्टम भाव में ग्रह का गोचर बहुत अच्छा फल प्रदायक नहीं होता, परंतु यहां बात थोड़ा अलग है, क्योंकि मंगल आपकी राशि के स्वामी हैं और स्वराशि में संचरण करेंगे। फलस्वरूप यह गोचर थोड़ी परेशानी लेकिन ज्यादा फायदा लेकर के आपके लिए आएगा। कहां फायदा और क्या नुकसान, आइए इसको पहले समझ लीजिए। अष्टम भाव में संचरण करने के कारण कहीं ना कहीं जो भी चीज आपको प्राप्त होगा उससे आपको असंतुष्टि अवश्य होगी, यानी आप संतुष्ट नहीं हो पाएंगे। परंतु कार्यक्षेत्र में लाभ मिलने वाला है, मेहनत आपकी बढ़ने वाली है और आप अपने पराक्रम से, अपने कर्म से सब कुछ पा सकेंगे। अष्टम भावस्थ मंगल की दृष्टि लाभ पर, धन पर और पराक्रम पर होगी तो धनागमन के नए रास्ते बनेंगे, धन संचयन होंगे और पराक्रम में आपकी वृद्धि होने वाली है।
अब मंगल स्वराशि के होकर के छोटे भाई बहन के घर को देखेंगे तो छोटे भाई बहन के साथ संबंधों में थोड़ी कमी आ सकती है। पैतृक संपत्ति को लेकर के कोई विवाद है तो यह विवाद बढ़ सकता है। इस गोचर काल के दौरान आपको अपनी वाणी पर बेहद कंट्रोल रखना होगा। बिना सोचे समझे बिल्कुल ही मत बोलिए। अब मंगल अष्टम में संचरण करेंगे तो लग्न के बल को बलि कर देंगे। फलस्वरूप इस गोचर काल के दौरान आप अपने अंदर जबरदस्त ऊर्जा महसूस करेंगे। ऐसा कौन सा कार्य है जो आप ठान लें और पूरा ना कर लें। मंगल का अष्टम में संचरण हो रहा है, सो जरा सा चोट चपेट की घटनाओं से सावधान रहिएगा। चोट चपेट से संबंधित, दुर्घटना से संबंधित परेशानी हो सकती है। मद्यपान की बुरी लत है तो जरा सावधान हो जाइए। मद्यपान करके वाहन संचालन आपको मुश्किल में डाल देगा, तो आपको बिल्कुल सावधान हो जाना चाहिए। इस गोचर काल के दौरान अगर देखा जाए तो थोड़ी अनावश्यक खर्च की स्थिति बढ़ सकती है, इससे आपको परेशानी होगी, परंतु धनागमन बहुत बढ़िया होगा, सो खर्च से कोई दिक्कत नहीं है। वहीं देखा जाए तो विदेश इत्यादि जाने के लिए आप प्रयत्नशील थे, सदा के लिए जाकर के विदेश में बस, बसने के लिए आप प्रयत्न कर रहे थे, तो आपको प्रयास करना चाहिए, काम बन जाएगा। इस गोचर काल के दौरान ससुराल पक्ष का विशेष सहयोग दिखाई पड़ रहा है। ससुराल पक्ष की ओर से विशेष आपको सहयोग मिलेगा। इस गोचर काल के दौरान अचानक धन लाभ होने वाला है, अचानक घर में खुशियां आने वाली हैं। मिला जुला करके देखा जाए तो लगभग 85% यह गोचर आपके लिए फायदेमंद और 15% परेशानी, जिसमें आपकी गलतियों से ही आपको परेशानी होगी, अन्यथा बाकी कोई दिक्कत नहीं। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है? देखा जाए तो मंगल आपकी राशि से सप्तम भाव में संचरण करेंगे। बारहवें भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव के स्वामी होकर सप्तम भाव में खुद की राशि में ये मंगल रुचक राजयोग का निर्माण करेंगे। अब मंगल की दृष्टि आपकी राशि पर पड़ने के कारण निसंदेह इस गोचर काल के दौरान आपके ऊर्जा में वृद्धि होगी। फलस्वरूप मैं ये कह सकता हूं कि आपके क्रोध में भी वृद्धि होगी। सप्तम भाव में मंगल का संचरण व्यापारिक क्षेत्रों में, व्यापार के क्षेत्र में जबरदस्त उन्नति, सफलता दिलाने का यह काम करेगा। कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। वहीं मंगल की दृष्टि धन भाव पर होने से धन संचयन के क्षेत्र में विशेष लाभ मिलेगा। लेकिन इस गोचर काल के दौरान जीवन साथी से थोड़ी नोकझोंक हो सकती है। जीवन साथी के साथ संबंधों को मधुर बनाने का प्रयत्न करिए। देखा जाए तो वर्तमान समय में वृषभ राशि के जातकों को शनि की ढैया चल रही है। ये ढैया जनवरी में समाप्त होगी और फरवरी 7 फरवरी तक मंगल का ये गोचर होगा, तो आपके लिए बढ़िया होने वाला है। अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह का सुख मिल सकता है, वैवाहिक जीवन का सुख आपको मिल सकता है, या हो सकता है विवाह के क्षेत्र में आगे बातचीत हो पार्टनर के साथ। अगर आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हैं तो पार्टनर के साथ संबंधों को मधुर बनाने की कोशिश कीजिएगा। संबंध पार्टनर के साथ जितना हो सके बढ़िया बनाने का प्रयत्न करिए, आपके लिए जरूरी है। पेट से संबंधित परेशानी आपको हो सकती है, जरा खान पान का ख्याल रखिएगा। मिला जुला करके देखा जाए तो यह गोचर आपके लिए हर प्रकार से अच्छा है। व्ययाधिक्य होगा, लेकिन यह व्यय आपके लिए फायदेमंद होने वाला है। अब जरा इस गोचर को एक बार समझिए। मंगल सप्तम भाव में संचरण करते हुए दशम को, लग्न को यानी आपकी राशि को और धन को देखेंगे तो मंगल की दृष्टि कर्म भाव पर होने से कार्य क्षेत्र में आपका विशेष विकास होना, लग्न पर दृष्टि होने से आपके व्यक्तित्व में विशेष विकास होना, परंतु निसंदेह इस गोचर काल के दौरान आपके क्रोध में भी वृद्धि होगी। स्वभाव थोड़ा चिड़चिड़ा हो जाएगा। आपको इस बात का ख्याल रखना है कि किसी के साथ भी बातचीत करिए तो बड़ी बड़ी ही मधुरता के साथ मधुर बातचीत करिए। क्यों? क्योंकि मंगल की दृष्टि पड़ेगी द्वितीय भाव पर, जो वाणी का भाव है, और आपकी वाणी के कारण भी आपके काम बिगड़ सकते हैं। तो वाणी पर अगर कंट्रोल रख लिया तो समझ लीजिए मंगल का यह गोचर आपके लिए मंगल ही मंगल करने वाला बन जाएगा। mithun rashi, mithun rashi के जातकों के लिए देखा जाए तो मंगल वैसे तो आपके लिए कारक नहीं होते, परंतु मंगल लाभेश होकर के षष्ठम भाव में खुद की राशि में संचरण करेंगे। मैं समझता हूं कि आने वाले दिनों में आपको शनि की ढैया लगने वाली है जनवरी से। अब जरा विचार करिए, मंगल आपकी राशि से षष्ठम में संचरण करेंगे खुद की राशि में, फलस्वरूप ये शत्रुहंता योग होगा। मंगल का षष्ठम भाव में संचरण आपके लिए देखा जाए तो शत्रुओं पर विजय दिलाने वाला होगा। इस गोचर काल के दौरान कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, हर जगह पर आपको विजय ही मिलने वाली है। हालांकि अपनी सेहत को लेकर के आपको सावधान विशेष रूप से रहना होगा, सावधानियां बरतनी होंगी। अगर सावधानी बरते तो स्वराशि के मंगल जो लंबे समय से चली आ रही बीमारी हो उससे आपको मुक्ति दिला देंगे। कोई भी कानूनी मामला आपका चल रहा है वहां पर निसंदेह आपको सफलता मिलने वाली है। निसंदेह व्यय में वृद्धि होगी, खर्च बढ़ने वाला है। हो सकता है जल्दबाजी में बिना सोचे समझे आप अत्यधिक खर्च करेंगे, परंतु एक बात तय है, क्या? तो मंगल की दृष्टि भाग्य पर, व्यय पर और लग्न पर होगी। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो कार्यस्थल पर कामयाबी हासिल होने वाली है। विद्यार्थी हैं और सरकारी नौकरी के लिए प्रयत्न कर रहे, कर रहे हैं तो मंगल है पराक्रम, आपके प्रयत्नों से आपको कामयाबी हासिल होने वाली है। आपके द्वारा किया गया प्रयत्न, की गई मेहनत रंग लाएगी, इसमें कहीं कोई संशय नहीं। मंगल ऋण के कारक हैं। अब मंगल को जरा समझिए, षष्ठम भाव में खुद की राशि में संचरण कर रहे हैं तो छठवें से छठवा लाभ को बल दे देंगे और ऋण से मुक्ति का एकमात्र उपाय है आपके पास धनागमन हो। बिना धनागमन के ऋण से मुक्ति किसी को नहीं मिली। तो मंगल अपने दूसरे घर के बल को बलि कर देंगे, फलतः धनागमन बढ़ जाएगा। अब जब धनागमन बढ़ जाएगा तो ऋण से मुक्ति का एक नया मार्ग आपको मिल जाएगा। और सुनिए, ऋण लेने के लिए प्रयत्नशील हैं, काम बनते बनते बिगड़ जा रहा है, बैंक में बातचीत चल रही है लेकिन काम बन नहीं रहा, अब बनेगा। आपको प्रयत्न करना चाहिए। स्वराशि के मंगल ऋण दिलाने का भी काम करते हैं, परंतु सावधान हो जाइए। मंगल के लिए आपने सदैव मेरे मुंह से सुना है, मंगल का यहां से संबंध ऋण देना नहीं है। वैसे तो mithun rashi के जातकों को मैं सदैव कहता हूं कि आप ऋण देने के बारे में सोचिए ही मत, कभी नहीं। परंतु इस गोचर काल के दौरान तो आप कसम ही खा लीजिए, शपथ ले लीजिए, आपको ऋण नहीं देना, क्योंकि ऋण देंगे तो शत्रु पैदा करेंगे, जिसको ऋण दिया वो शत्रु हो जाएगा। पिता की सेहत का जरा ख्याल रखिएगा, पिता की सेहत में कमी आ सकती है, व्ययाधिक्य होगा और आपके क्रोध में वृद्धि हो सकती है। सो जो बोलिए सोच समझ करके बोलिए, तोल कर बोलिए, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। अगर तोल कर बोलते हैं तो आपको समस्या नहीं होने वाली है। मिला जुला करके देखा जाए तो यह गोचर आपके लिए बढ़िया रहने वाला है, किसी भी प्रकार की चिंता की आवश्यकता नहीं है। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर क्या प्रभाव लेकर के आ रहा है? बेहद बेहद ही खास होने वाला है यह गोचर, अत्यंत श्रेष्ठ। मंगल देखा जाए तो कर्क राशि के जातकों के लिए सर्वाधिक योग कारक बनते हैं। पहले तो ये केंद्र त्रिकोण राजयोग, दूसरा स्वराशि में बैठे मंगल अत्यंत श्रेष्ठ प्रभाव देने जा रहे हैं। ये गोचर आपके लिए हर प्रकार से श्रेष्ठ फलदायी है। मंगल की दृष्टि अष्टम भाव पर, लाभ भाव पर और व्यय भाव पर होगी। स्वराशि के मंगल अष्टम को देख करके स्वास्थ्य से संबंधित कोई विशेष परेशानी है तो उसको दूर करने का काम करेंगे। दीर्घकाल से चली आ रही कोई परेशानी है उसे दूर करने का काम करेंगे। आकस्मिक धन लाभ कराएंगे। विद्यार्थी हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में सफलता दिलाएंगे। शिक्षा को लेकर के अगर आप अपनी पढ़ाई को लेकर के विदेश जाना चाहते हैं, वहां पर जाकर के शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं, आपके लिए विशेष फायदेमंद होने वाला है यह गोचर। वहीं मंगल की दृष्टि लाभ भाव पर होगी तो लाभ के नए रास्ते ये बनाएंगे, धनागमन के नए रास्ते आपके जीवन काल में खुल जाएंगे। स्वदेश से नहीं वरन विदेश से भी धनागमन का नया रास्ता, नया मार्ग आपको मिल जाएगा। वहीं आपके बड़े भाई बहनों के साथ संबंधों में कमी अवश्य आएगी, लेकिन इसके बावजूद देखा जाए तो यह गोचर कर्क राशि के जातकों के लिए सभी प्रकार से बहुत बढ़िया है। अब मंगल तेज हैं, फलस्वरूप गर्भ भाव में जब इनका संचरण होता है तो इस बात को लेकर के जरा सावधान रहना चाहिए।
कि जो गर्भिणी महिलाएं हैं, गर्भवती हैं, उनको जरा सावधान रहना चाहिए अगर प्रारंभिक दौर का गर्भ है तो, क्योंकि मंगल सूर्य के समान तेज वाले नहीं हैं। सूर्य के पास तेज जलाने की क्षमता ज्यादा है, परंतु फिर भी मंगल की बात कर ली जाए तो इनके पास भी तेज है, तो ये भी गर्भ को खराब करने का, जलाने का काम कर देते हैं। अतः वो महिलाएं जो गर्भवती हैं उन्हें इस गोचर काल के दौरान विशेष रूप से सावधान रहने की मैं सलाह दूंगा। वहीं अगर आप लाइजनिंग का काम करते हैं, वाणी से संबंधित काम करते हैं, तो इस गोचर काल के दौरान आपको विशेष फायदा मिलेगा। कमीशन से संबंधित काम करने वाले लोगों के लिए यह गोचर विशेष लाभदायी सिद्ध होगा और विशेष धनागमन में होगा। वहीं अगर आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है, रुका हुआ है और आप लेने के लिए बहुत दिनों से प्रयत्न कर रहे थे, बात नहीं बन पा रही थी, तो यूं समझ लीजिए कि यह गोचर आपके लिए फायदेमंद होगा, धनागमन होगा। जो पैसा रुका हुआ है वो धन मिलेगा और धन मिलने से खुशी होगी। अब जरा एक बात और समझ लीजिए, मंगल की दृष्टि बारहवें भाव पर होगी तो व्ययाधिक्य भी होगा, खर्च में वृद्धि होगी, परंतु जब धनागमन हो और व्ययाधिक्य हो तो ज्यादा चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। मिला जुला करके देखा जाए तो कर्क राशि के जातकों के लिए यह गोचर सर्वाधिक श्रेष्ठ फल प्रदायक है। चाहे वो नौकरी हो, चाहे वो विद्यार्थी हो, चाहे वो प्राइवेट जॉब करने वाले हों, चाहे वो विदेश जाने की इच्छा रखने वाले हों, हर प्रकार से यह गोचर कर्क राशि के जातकों के लिए लाभदायी सिद्ध होने वाली है। सिंह राशि, आपके लिए भी यह गोचर बेहद खास होने जा रहा है। क्यों? देखा जाए तो आपकी राशि से मंगल भाग्येश होकर के, सुखेश होकर के सुख भाव में संचरण करेंगे, रुचक राजयोग का लाभ आपको मिलेगा, केंद्र त्रिकोण राजयोग का लाभ मिलेगा। धर्म भाव का मालिक जाकर के सुख भाव में बैठ जाए तो भूमि, भवन, वाहन, इन सुखों में विशेष रूप से वृद्धि होने वाली है। मां की सेहत का ख्याल रखिएगा, किसी भी कारण से मां के साथ बहस नहीं होनी चाहिए और कोई भी कार्य करिए मां के आशीर्वाद से करिए, फिर देखिए बहुत बढ़िया। मंगल की दृष्टि सप्तम भाव पर, मंगल की दृष्टि कर्म भाव पर और मंगल की दृष्टि लाभ भाव पर। स्वराशि के हैं मंगल, परंतु तेज हैं, ऊर्जा हैं। फलस्वरूप घर में कलह का कारण दो ही होगा, एक आपकी पत्नी के साथ संबंध में कोई परेशानी उत्पन्न हो, दूसरा आप मां और पत्नी में के बीच सामंजस्य न बिठा पाए तो हो सकता है घर में कलह का वातावरण अवश्य देखना पड़े। लेकिन चूंकि ये खुशियों भरा समय है, घर का माहौल बहुत बढ़िया रहने वाला है। मैंने जैसा कहा भूमि, भवन, वाहन, इन सुखों में विशेष वृद्धि होने वाली है। कार्यक्षेत्र में सफलता जैसा चाहते हैं कार्यक्षेत्र में वैसा होने जा रहा है। अगर आप दलाली या कमीशन से संबंधित क्षेत्र में काम करते हैं तो विशेष फायदा आपको मिलने जा रहा है। वहीं मंगल की दृष्टि कर्म भाव पर है, दूसरों का काम करा करके आप धन कमाते हैं तो आपका धन विशेष रूप से बढ़ करके आपको मिलने वाला है। आकस्मिक धन लाभ की सूचना है, कहीं पैसा रुका और फंसा हुआ है तो वो धन आपको मिल सकता है। यानी मिला जुला करके देखा जाए तो सिंह राशि यानी पिछली राशि कर्क राशि जिसे सर्वाधिक लाभ मिलने वाला था और दूसरी राशि सिंह राशि हुई, आपको भी मंगल के इस गोचर से केवल मंगल ही मंगल देखना है, केवल फायदा ही फायदा देखना है। जितना हो सके इस गोचर का लाभ उठाइए। यानी ये गोचर देखा जाए तो चहु ओर से, चाहे वो भाग्य का साथ हो, भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। आपको बस कदम बढ़ा लेना है। कोई काम करना चाहते हैं, कदम बढ़ाइए। यूं समझ लीजिए कि भाग्य खुद ब खुद चल करके आपके साथ खड़ा है और आपका सारा काम भाग्य के सहारे होता चला जाएगा। आपको केवल बस प्रयत्न कर लेना है, प्रयत्न करिए, काम बन जाएगा। यानी मिला जुला करके देखा जाए तो सिंह राशि के जातकों के लिए किसी विशेष चिंता की आवश्यकता नहीं, बस अपने काम में लगे रहिए। वैसे भी आपका वक्त ठीक होने जा रहा है। राशि से शनि पंचमस्त चल रहे थे और पंचमस्त शनि ने आपको परेशान अवश्य कर रखा था। अब यह वक्त बदलेगा जनवरी में और 7 फरवरी तक मंगल का यह गोचर है। यानी मिला जुला करके देखा जाए तो हर प्रकार से आप अब इस समय का लाभ उठाइए और बीते दिनों जितने भी आपके कष्ट हुए हैं, आपके साथ परेशानी आपकी हुई थी, वो सब अब एक एक करके धीरे धीरे सबको दूर कर लीजिए। kanya rashi, kanya rashi के जातकों के लिए वैसे तो मंगल कारक नहीं होते, परंतु अष्टम पति होकर तृतीय भाव में खुद की राशि में संचरण करेंगे, फलस्वरूप ये विपरीत राजयोग के जैसी स्थिति होगी। फलतः देखा जाए तो यह गोचर आपके लिए बढ़िया होने वाला है। खुद को बेहद स्वस्थ महसूस करेंगे आप। भौतिक संसाधनों की सुविधा बढ़ने वाली है, आय में आपके वृद्धि होने वाली है, व्ययाधिक्य होगा, व्यय होगा, परंतु कोई दिक्कत नहीं। आपके लिए गोचर फायदेमंद है, भाग्य का साथ मिलेगा, कार्य क्षेत्र में आपके विशेष विकास होने वाला है। वहीं देखा जाए तो छोटे भाई बहनों के साथ संबंधों में थोड़ी परेशानी आ सकती है। इस गोचर काल के दौरान यात्राएं होंगी जो कि आपके लिए बेहद लाभदायी सिद्ध होने वाली हैं। नौकरी पेशा हैं तो कार्यस्थल पर सहकर्मियों का साथ मिलेगा, उनके ऊपर आपका प्रभाव, आपका प्रभुत्व बढ़ चढ़ करके पड़ने वाला है। अब देखा जाए तो kanya rashi के जातकों के लिए यह गोचर क्या लेकर के आ रहा है, इसको एक बार फिर से समझिए। मंगल पराक्रम भाव में संचरण करेंगे खुद की राशि में। आपकी राशि से ये अष्टम के स्वामी होते हैं। मंगल की दृष्टि षष्ठम भाव पर, मंगल की दृष्टि भाग्य भाव पर और मंगल की दृष्टि कर्म भाव पर होगी। षष्ठम भाव पर मंगल की दृष्टि होने के कारण रोग, रिपु, ऋण इन सभी चीजों से आपको मुक्ति दिलाएंगे, परंतु आपको किसी को भी पैसा उधार नहीं दिला देना होगा। ऋण से निसंदेह आपको मुक्ति मिल जाएगी, भाग्य का साथ मिलेगा, परंतु पिता की सेहत में कमी आ सकती है, पिता की सेहत का ख्याल रखिए।
धर्म कर्म में आपकी रुचि बढ़ेगी, धर्म कर्म से आप जुड़ेंगे और कार्यक्षेत्र में पर मंगल की दृष्टि पड़ने से कार्यक्षेत्र में विशेष विकास होगा, क्योंकि कर्म और पराक्रम का संबंध बन जाएगा। अतः देखा जाए तो कार्यक्षेत्र में इस गोचर काल के दौरान आपका विशेष विकास होगा। कन्या राशि के जातकों के लिए भी देखा जाए तो यह मंगल का गोचर फायदेमंद होने वाला है। प्रिय दर्शकों, आज हमने बात की मेष से लेकर कन्या राशि पर्यंत छह राशि के जातकों के लिए मंगल के गोचर का प्रभाव। बाकी की छह राशियाँ यानी tula से लेकर के meen rashi पर्यंत इन छह राशि के जातकों के लिए हम कल जानेंगे मंगल का प्रभाव। अब मैं आपको बता दूँ कि गोचर के प्रभाव को अगर जानना है तो अपनी जन्म कुंडली में मंगल की स्थिति को देखिए। अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल बलवान अवस्था में है तो यह गोचर आपके लिए निसंदेह फायदेमंद सिद्ध होगा। इस गोचर का अगर और बढ़िया लाभ लेना चाहते हैं तो आपको हनुमान जी की आराधना करनी चाहिए, मंगल के बीज मंत्रों का जप करना चाहिए, मसूर की दाल और गुड़ का दान करना चाहिए। इससे आपको इस मंगल के गोचर का विशेष लाभ मिल जाएगा। हो सके तो छोटे भाई बहनों का भी सम्मान करिए। जहां जहां मैंने बताया है कि इस राशि के जातक को छोटे भाई बहनों के साथ परेशानी होगी, तो आपको मैं यही सलाह दूँगा कि आप प्रयत्न यही करिए कि छोटे भाई बहनों के साथ संबंध आपका खराब न हो। छोटे भाई बहनों के सम्मान से भी मंगल बढ़िया फल देने लगते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। बाकी की छह राशियों के साथ कल आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।